नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, संत रविदास जी के बारे में आप सबने सुना होगा, वह एक महान संत हुए थे। आज मैं संत रविदास जी की आपको कथा सुनाने जा रही हूँ कि वो एक कैसे परम भक्त थे। संत रविदास जी का जन्म चमार समुदाय में काशी नगर में हुआ। ये परमेश्वर कबीर जी के समकालीन हुए थे। परम भक्त रविदास जी अपना चरमकार का कार्य किया करते थे। वह भक्ति भी करते थे। परमेश्वर कबीर जी ने काशी के प्रसिद्ध आचार्य स्वामी रामानंद जी को यथार्थ भक्ति मार्ग समझाया था, अपना सतलोक स्थान दिखाकर वापस छोड़ा था। उससे पहले स्वामी रामानंद जी केवल ब्राह्मण जाति के व्यक्तियों को ही शिष्य बनाते थे। उनके पश्चात स्वामी रामानंद जी ने अन्य जाति वालों को शिष्य बनाना प्रारंभ किया था। संत रविदास जी ने भी आचार्य रामानंद जी से दीक्षा ले रखी थी। भक्ति जो परमेश्वर कबीर जी ने स्वामी रामानंद जी को प्रथम मंत्र बताया था, उसी की दीक्षा वे स्वामी जी देते थे। संत रविदास जी भी उसी प्रथम मंत्र का जाप किया करते थे। एक दिन की बात है, संत रविदास को एक ब्राह्मण रास्ते में मिला और बोला, भक्त जी, आप गंगा स्नान के लिए चलोगे? मैं तो जा रहा हूँ। इस पर संत रविदास जी ने कहा कि मन चंगा तो कटौती में गंगा, मैं नहीं जाऊंगा। इस पर पंडित जी बोले कि आप नास्तिक से हो गए लगते हो, आप उस कबीर जी के साथ क्या रहने लगे हो, धर्म कर्म ही त्याग दिया है। कुछ दान करना हो तो मुझे दे दो, मैं गंगा मैया को दे आऊंगा। रविदास जी ने जेब से एक कौड़ी निकालकर ब्राह्मण जी को दी तथा कहा, हे ब्राह्मण, गंगा जी से मेरी यह कौड़ी देना। एक बात सुन ले, यदि गंगा जी हाथ में कौड़ी ले तो देना, अन्यथा वापस ले आना। यह कहना कि हे गंगा, यह कौड़ी काशी शहर से भक्त रविदास ने भेजी है, इसे आप ग्रहण करें। पंडित जी ने गंगा दरिया पर खड़ा होकर ये शब्द कहे तो गंगा ने किनारे के पास हाथ निकालकर कौड़ी ली और दूसरे हाथ से पंडित जी को एक स्वर्ण का कंगन दिया, जो अति सुंदर व बहुमूल्य था।
गंगा ने कहा कि ये कंगन परम भक्त रविदास जी को देना, कहना कि आपने मुझ गंगा को कृतार्थ कर दिया, आपने हाथ से प्रसाद देकर मैं तो धन्य हो गया, मैं उस संत को क्या बेच सकती हूँ। पंडित जी उस कंगन को लेकर चल पड़े। पंडित जी के मन में लालच हुआ कि यह कंगन मैं राजा को दूंगा, राजा इसके बदले में मुझे बहुत धन देंगे। वह कंगन पंडित जी ने राजा को दिया जो अद्भुत कंगन था। पंडित जी को बहुत सा धन देकर विदा किया गया और उसका नाम पता नोट किया। राजा ने वह कंगन रानी को दिया। रानी ने कंगन देखा तो अच्छा लगा, ऐसा कंगन कभी देखा ही नहीं था। रानी ने कहा कि एक कंगन ऐसा ही और चाहिए, यह तो जोड़ा होना चाहिए था। तो राजा ने उसी पंडित को बुलाया और कहा कि जैसा कंगन पहले लाया था वैसा ही एक और लाकर दे, जो धन कहेगा वही दूंगा, यदि नहीं लाया तो सपरिवार मौत के घाट उतारा जाएगा। उस धोखेबाज के सामने पहाड़ जैसी समस्या खड़ी हो गई। सब सुनारों के पास फिरकर अंत में वह परम भक्त रविदास जी के पास आया। अपनी गलती स्वीकार की। सर्व घटना गंगा को कौड़ी देना, बदले में कंगन लेना। उस कंगन को भक्त रविदास जी को ना देकर मुसीबत मोल लेना। पंडित जी ने गिड़गिड़ाकर रविदास जी से अपने परिवार के जीवन की भिक्षा मांगी। रविदास जी ने कहा, हे ब्राह्मण, आप क्षमा के योग्य नहीं हैं, परंतु परिवार पर आपत्ति आई है, इसलिए आपकी सहायता करता हूँ। आप इस पानी, मिट्टी का जो बड़ा टब था जिसमें चमड़ा भिगोया जाता था, में हाथ डालकर और गंगा से यह कहें कि भक्त रविदास जी की प्रार्थना है कि आप कटौती में आए और एक कंगन वैसा ही दे। ऐसा कहकर पंडित जी ने, जो रविदास के चमार होने के कारण पाँच फुट से दूर से बात करता था, अब उस चाम भिगोने वाले टब में हाथ देकर देखा तो हाथ में चार कंगन वैसे ही आए। भक्त रविदास जी ने कहा कि पंडित जी, एक ले जाना, शेष गंगा जी को लौटा देना, नहीं तो भयंकर आपत्ति आ जाएगी। ब्राह्मण ने तुरंत तीन कंगन वापस कुंड में डाल दिए और एक कंगन लेकर राजा को दिया। रानी ने पूछा कि यह कंगन कहाँ से आए हो, मुझे बता दो। ब्राह्मण ने संत रविदास जी का पता बताया। रानी ने सोचा कि कोई स्वर्णकार होगा और ढेर सारे मैं उससे कंगन ले आऊंगी। रानी को एक असाध्य रोग था, उस पर पितृ का साया भी था। वह बहुत ही परेशान रहती थी। सब जगह उपचार करा लिया था, साधु संतों का आशीर्वाद भी वह ले चुकी थी, परंतु कोई राहत नहीं मिल रही थी। रानी उस पते पर गई, साथ में नौकरानी तथा अंगरक्षक भी थे। रानी ने संत रविदास जी के दर्शन किए। दर्शन करने से ही रानी के शरीर का कष्ट समाप्त हो गया। रानी को ऐसा एहसास हुआ कि सिर से बारी बार उतर गया हो। रानी ने संत जी के तुरंत चरण छुए। रविदास जी ने कहा कि हे रानी, मुझ निर्धन के पास मालकिन का कैसे आना हुआ? रानी ने कहा, मैं तो सुनार की दुकान समझकर आई थी गुरुजी, मेरा तो जीवन धन्य हो गया। मेरा जीवन नरक बन गया था। मैं इस रोग से बड़ा परेशान थी, पर आपके दर्शन से वह स्वस्थ हो गया। मैंने बहुत उपचार किए, परंतु कोई लाभ नहीं हुआ था। रानी ने कहा, मैं तो पूरे साधु संतों की सेवा करती हूँ, भंडारे करती हूँ। पर रविदास जी ने कहा, बिन गुरु भजन दान बिरथ है, ज्यों लूटा चोर, ना मुक्ति ना लाभ संसारी, कै समझाऊ तोर। कबीर गुरु बिन माला फेरते, गुरु बिन देते दान, गुरु बिन दोनों निष्फल है, चाहे पूछो वेद पुराण। रानी ने कहा कि हे संत, मैंने एक ब्राह्मण गुरु बनाया है। रविदास जी ने कहा कि नकली गुरु से भी कुछ लाभ नहीं होना। आपने गुरु बना रखा है और ऐसे गुरु का क्या लाभ। रानी ने कहा, आप सत्य कहते हो, आप मुझे ही अपना शिष्य बना लो। रविदास ने रानी को अपना शिष्य बना लिया। रानी ने कहा, हे गुरुवर, आप मेरे घर में पूर्णमासी को लंगर करने आए। रानी ने साथ में सात सौ ब्राह्मण को भी भोजन में आमंत्रित किया था। रानी ने अपने गुरु रविदास जी को अच्छे आसन पर बिठा रखा था। उसके साथ सात सौ ब्राह्मणों को भोजन के लिए पंक्ति में बैठने के लिए निवेदन किया। ब्राह्मण कई पंक्तियों में बैठे थे। भोजन सामने रख दिया गया था। उसी समय ब्राह्मणों ने देखा कि रविदास जी अछूत जाति वाले साथ बैठे हैं। सब अपने अपने स्थान पर खड़े हो गए और कहने लगे कि हम भोजन नहीं करेंगे, यह अछूत रविदास जो बैठा है इसे दूर करो। रानी ने कहा कि यह मेरे गुरुजी हैं, ये दूर नहीं होंगे। संत रविदास जी ने रानी से कहा कि बेटी, मेरी बात मानो, मैं दूर बैठता हूँ। रविदास जी उठकर ब्राह्मणों ने जहाँ जूती निकाल रखी थी उनके पीछे बैठ गए। पंडितजन भोजन करने बैठ गए। उसी समय रविदास जी के सात सौ रूप बने और प्रत्येक ब्राह्मण के साथ थाली में खाना खाते हुए दिखाई दिए। एक ब्राह्मण दूसरे को कहता कि आप के साथ एक शूद्र रविदास भोजन कर रहा है, छोड़ दो इस भोजन को। सामने वाला कहता कि आपके साथ भी वह भोजन कर रहा है। इस प्रकार प्रत्येक के साथ रविदास जी भोजन खाते दिखाई दिए। रविदास जी दूर बैठे कहने लगे कि हे ब्राह्मणगण, मुझे क्यों बदनाम करते हो, देखो मैं तो यहाँ बैठा हूँ। इस लीला को राजा रानी मंत्री सब देख रहे थे। तब रविदास जी ने कहा कि ब्राह्मण कर्म से होता है, जाति से नहीं। अपने शरीर के अंदर स्वर्ण का जनेऊ दिखाया, कहा कि मैं वास्तव में ब्राह्मण हूँ, मैं जन्म से ब्राह्मण हूँ। कुछ देर उन्होंने सत्संग सुनाया। उस समय सात सौ ब्राह्मणों ने अपने नकली जनेऊ तोड़कर संत रविदास जी के चरणों में रख दिए और उनके शिष्य बन गए और सत्य साधना करके उन्होंने अपना कल्याण कराया। ये थी महान संत रविदास जी की कथा। दोस्तों, अगर आपको ये कथा पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।